आज 7Stars Auspicious Bhojan Recipe में मैं लाई हूँ चिक्की, गुड़ की चिक्की और ये दाल चिक्की है, चने की दाल है। इसको फुटाना बोलते हैं, Dahiya बोलते हैं। तो ये चने की दाल की गुड़ की चिक्की आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं। ये गुड़ है, स्पेशल गुड़ है जो चिक्की के लिए यूज़ किया जाता है और ये दाल है और ये soda है और ये elaichi powder है। आइए शुरू करते हैं। मीडियम फ्लेम पे मैंने और फ्लेम को रखा है और अभी पहले मैं गुड़ को मेल्ट करूँगी, उसको पिघलाऊँगी। कंटिन्यूअस घुमाना है और इस तरह से घुमाते रहिए। अभी गे, गैस को, फ्लेम को स्लो कर देना है क्योंकि वो पिघल चुका है। ये देखिए, इसको इस तरह से कंटिन्यूअस घुमाना है। अभी काफ़ी पिघल चुका है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ soda. जो soda जो डालते हैं ना तो कलर चेंज हो जाता है और खाने में कड़क कड़क नहीं लगता है, क्रंचीनेस फील होता है। नहीं तो दांत में दर्द होता है, दुखता है। ये देखिए फ्लफी हो गया, कलर चेंज हो गया। अभी मैं elaichi powder डालती हूँ, ऑप्शनल है, आप कोई एसेंस भी डाल सकते हो। मैंने फ्लेम को अभी ऑफ कर दिया है और दाल डाल दी है जो फुटाना Dahiya बोलते हैं, और ये इस तरह से मिक्स किया है। फ्रेंड्स, ये बहुत healthy चिक्की है, ये टेस्टी भी होती है, बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है। ये हमें रोज़ एक पीस ठंडी में खाना चाहिए और ये पूरा विटामिन्स भी देता है, प्रोटीन्स। अभी मैं इसको, इसको रोल करती हूँ तो मैंने प्लेटफॉर्म में पूरा ऑयल ग्रीस करके ये मैंने पूरा निकाल दिया है। और अभी मैं क्या करती हूँ, टू थ्री ड्रॉप्स पानी डालती हूँ अपने पाम में और इसको इसके सपोर्ट से इस तरह से करेंगे, कोई हाथ नहीं जलेगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी। इस तरह से उसको पूरा बाइंड करके, और मैं रोलर में भी जो बेलन है उसमें भी ऑयल डाला है और इस तरह से मैं उसको पूरा रोटी की तरह, पराठे की तरह गोल गोल फैला रही हूँ। इसको इस तरह से करती जा रही हूँ। अभी देखिए इसको और भी पतला बना रही हूँ। आपको जितना मोटा रखना है, पतला रखना है, इसको ऐसे करके खुरपी की हेल्प से चेंज कर रही हूँ डायरेक्शन इस तरह से। अभी वो ठंडा हो गया है तो फटाफट प्रोसेस करनी है। और जहाँ जहाँ बीच बीच में ऐसे फट जाता है, क्रैक आ जाती है, तो उंगली, दो तीन उंगली से इसको ऐसे जॉइंट कर देना है। और अभी इसकी प्रोसेस फटाफट करनी है। इसको जितना मैं पतला कर सकती हूँ कर रही हूँ। ये अभी मैं इसी खुरपी से उसको कट शेप गरम गरम ही दे रही हूँ, ठंडा होने नहीं देना है, मीडियम आंच में ही इसको कर रही हूँ ऐसे देखिए। तो ये इस तरह से इसको अभी हम करेंगे। तो ये देखिए अभी इसको इस तरह से फटाफट शेप देने के बाद मैं आपको थोड़ा उसको है ना room temperature में होने देना है। तो टू थ्री मिनट्स के बाद देखो ये अपने आप निकल रही है। इसका शेप देखिए और ये देखिए किस तरह से अपने आप अभी निकल रही है। उसको room temperature में आते हैं ना तो ये हो जाता है, खुल जाता है पूरा उसका पीसीस। तो फ्रेंड्स ये आप अभी सर्विंग प्लेट में मैंने डाला है, आप ट्राई कीजिए, लाइक शेयर कमेंट कीजिए। फ्रेंड्स ये बहुत healthy होता है और इसमें बहुत सारे प्रोटीन्स मिलते हैं। ठंडी में ये ज़रूर आप ट्राई कीजिए, लाइक शेयर कमेंट कीजिए और आप ये बना के देखिए। ना इसमें पानी डाला है ना तेल डाला है। और इस तरह से मैंने देखो आप कितना अच्छा है, मैं हाथ में आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ना चिपका चिपका भी नहीं है क्योंकि ना मैंने उसमें पानी डाला है तो एक दूसरे को चिपकता भी नहीं है। आप ट्राई कीजिए, एंजॉय।